इनके एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत है हम दिखाते हैं सरकारी विभाग की लेटस्ट खबरे वा आदेश हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकॉन को कर ले सलेक्ट ताकि सबसे पहले हमारी जानकारी का नोटिफिकेशन आप तक पहु 12 जनवरी 2023 बड़ी खुशखबरी मध्यप्रदेश के शासकिये करमचारी पेंचनों के लिए बड़ी खुशखबरी नए साल के बाद लोकसभा चुनाव से पहले करमचारियों का 8 प्रतिशत दिये बढ़ेगा मध्यप्रदेश के शासकिये करमचारीयों के महनगाई भत्ते की बात करें तो वर्तमान में केंद्र से 4 प्रतिशत दिये पीछे चल रहे हैं 1 जनवरी 2024 से केंद्रिय करमचारियों के बार फिर 4 प्रतिशत दिये बढ़ाने की खबरे सामने आ रही है यदि ऐसा होता है तो केंद्रिय करमचारी और दिये बढ़ाकर 50 प्रतिशत हो जाएगा ऐसे में मध्य प्रदेश के कर्मचारी केंद कर्मचारियों की तुलना में 8 प्रतिशत पीछे हो जाएंगे कुछ माह में लोकसभा चुनाव होना है ऐसे में मध्य प्रदेश के शासकिय कर्मचारी का 8 प्रतिशत DA बढ़ाने की संभावना जताई जा रही है मध्य प्रदेश में जब शिवराज मुख्यमंत्री थे तो निर्वाचन आयोग से 4% दिये बढ़ाने की अनुमती मांगी थी परंतु 4% दिये नहीं बढ़ पाया तब से लेकर अभी तक दिये नहीं बढ़ा है मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डौक्टर मोहन यादव से सभी कर्मचारी संगठन एक ही मान कर रहे हैं कि कर्मचारियों का महनगाई भत्ता ततकाल बढ़ाया जाए देखना ये है कि मुख्यमंत्री जी कर्मचारियों की इस मान को कब पूरा करते हैं